हेलो गाइस, आज है पंद्रह जुलाई, ये है LUCENT Objective GK। दोस्तों आज हम जो चैप्टर डिस्कस करने वाले हैं, यहाँ पे हम बात करेंगे Bhakti movement and Sufi movement के बारे में। मिडिवल टाइम पीरियड में फिफ्टीन टू जो सिक्सटीन सेंचुरी का जो टाइम पीरियड था, तो यहाँ पे भक्ति मूवमेंट देखने को मिलता है, तो इससे जुड़े हुए mcq हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन फर्स्ट, यहाँ पे दो लिस्ट दी गई हैं, एक तरफ सेंट के नेम दिए गए हैं और एक तरफ उनका कल्ट दिया हुआ है। तो यहाँ पे हमें मैचिंग करना है, तो चलिए देख लेते हैं। यहाँ पे जो शंकर देव हैं, ये एक शरण धर्म कल्ट से बिलोंग करते हैं। जो जगजीवन है ये सतनामी कल्ट से बिलोंग करते हैं। लालगीर या लाल बेग ये अलखनामी कल्ट से बिलोंग करते हैं और गोविंद प्रभु ये महानुभाव पंथ से बिलोंग करते हैं। इस तरह से यहाँ पे ए ऑप्शन करेक्ट होने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा हुआ है कि गीत गोविंद जो कि एक बहुत फेमस पोएम थी, तो ये किसके द्वारा लिखी गई थी? तो यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन जयदेव होने वाला है। क्वेश्चन थर्ड लिखा हुआ है Kabir was the disciple of, तो बोला जा रहा है कि कबीर किसके डिसाइपल थे, तो यहाँ पे कबीर रामानंद के डिसाइपल थे। क्वेश्चन फोर्थ दिया हुआ है who founded the four mathas या monasteries in the four corners of India, तो बोला जा रहा है भारत देश के जो चार कोने हैं, तो यहाँ पे चार जो मठ थे वो स्टेब्लिश करे गए थे, तो किसने करे थे? तो यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन आपका शंकराचार्य देखने को मिलता है। क्वेश्चन फिफ्थ में फिर से एक तरफ सेंट दिए गए हैं और वो किस रीजन से बिलोंग करते थे, तो यहाँ पे वो बात हमको बताना है। सबसे पहले बात करेंगे चैतन्य महाप्रभु, तो ये बंगाल से बिलोंग करते थे। गुरु नानक ये आपके पंजाब से बिलोंग करते थे। तुकाराम जो सेंट थे ये महाराष्ट्र से बिलोंग करते थे और जो शंकराचार्य थे ये मालाबार केरला एरिया से बिलोंग करते थे। तो यहाँ पे ए ऑप्शन करेक्ट होने वाला है। क्वेश्चन थर्ड, यहाँ पे एक तरफ पोएट या जो सेंट थे उनके नेम दिए गए हैं और उन्होंने जो भी अपने कंपाइलेशन तैयार करे थे तो वो किस लैंग्वेज में तैयार करे थे उसकी हमें मैचिंग करना है। यहाँ पे बात चल रही है मीराबाई की, तो मीराबाई ने अपना जो कंपाइलेशन था वो हिंदी में करा था। त्यागराज, इनका जो कंपाइलेशन था ये तेलुगु लैंग्वेज में था। इसके बाद चंडीदास, चंडीदास ने जो लैंग्वेज यूज करी थी अपने कंपाइलेशन में वो कन्नड़ लैंग्वेज थी। और पुरंदर दास जो सेंट थे या जो पोइट थे, तो इन्होंने अपना जो कंपाइलेशन था वो बंगाली लैंग्वेज में कंपाइल करा था। तो इस तरह से यहाँ पे ए ऑप्शन करेक्ट होने वाला है। क्वेश्चन सेवन लिखा हुआ है भक्ति सेंट, तो ये जो भक्ति सेंट थे तो ये किस क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में देखने को मिलते हैं, किस तरह से सबसे पहले कौन आए थे, फिर इसके बाद कौन आए थे, तो इस तरह से हमको बताना है। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे सबसे पहले आपको नामदेव देखने को मिलते हैं, फिर रामानंद आते हैं, फिर आपको कबीर देखने को मिलते हैं और सबसे लास्ट में आपको नानक देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पे इस तरह से ए ऑप्शन करेक्ट होने वाला है।
क्वेश्चन एट्थ की बात करेंगे, लिखा हुआ है which philosophical system was found founded by Vallabhacharya. तो जो वल्लभाचार्य थे तो इन्होंने कौन सा फिलोसफिकल सिस्टम फाउंड करा था? तो इसका नाम था शुद्ध द्वैत। क्वेश्चन नाइन लिखा है which philosophy is called Advaita. तो अद्वैत की जो फिलोसफी थी ये शंकराचार्य ने दी थी और इसे नॉन डुअलिज्म भी बोलते हैं। ये बोलते हैं कि नॉन डुअलिज्म दो चीजें नहीं होती हैं, जो जगत है या जो वर्ल्ड है और जो गॉड है वो एक ही है। क्वेश्चन टेंथ की बात करूँगा, लिखा है द a common feature of a common feature to all Bhakti saint was that they. तो यहाँ पे जो भक्ति सेंट थे इनके बीच में एक कॉमन फीचर देखने को मिला, मिलता है, तो देख लेते हैं। लिखा हुआ है compose their verses in the language understood by the by their followers. तो लिखा हुआ है कि इन्होंने जो भी अपने कंपाइलेशन थे, जो वर्सेस थे, वो उसी लैंग्वेज में तैयार कर किए थे जो कि उनके फॉलोअर्स को समझ में आती थी। तो यहाँ पे ये बात सही दी हुई है। Rejected the authority of the priestly class, तो ये गलत दिया हुआ है। Encourage women to go to the temples, तो ये भी मना करते हैं। इनकरेज्ड आइडल वर्शिप, तो ये बात भी गलत है। तो यहाँ पे ए ऑप्शन करेक्ट होने वाला है। क्वेश्चन इलेवन लिखा हुआ है भक्ति मूवमेंट वाज स्टार्टेड। तो ये भक्ति मूवमेंट किसने स्टार्ट करा था? तो यहाँ पे अलवर सेंट करेक्ट ऑप्शन है। लिखा हुआ है who among the following was the saint of the Warkari sect. तो बोला जा रहा है वारकरी सेक्ट से कौन से सेंट बिलोंग करते हैं, तो यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन आपको नामदेव देखने को मिलता है। फिर से यहाँ पे कुछ सेंट के नेम दिए गए हैं और उनको हमको क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में अरेंज करना है। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको नामदेव देखने को मिलते हैं, फिर कबीर देखने को मिलते हैं, फिर मीराबाई आती हैं और सबसे लास्ट में आपको नानक देखने को मिलते हैं, गुरु नानक जी। क्वेश्चन 14, यहाँ पे हमें करेक्ट मैचिंग करना है। ये कुछ सेंट के नेम दिए गए हैं, ठीक है, ये पोइट थे, सेंट थे, तो इन्होंने अपनी कुछ पर्टिकुलर फिलॉसफी दी हुई है। तो यहाँ पे हमें मैच करना है कि कौन सा करेक्टली मैच दिया हुआ है, ठीक है। तो सबसे पहले डुअलिज्म की फिलॉसफी, डुअलिज्म की फिलॉसफी आपको आ, यहाँ पे जो वेरियस टाइप के जो भी फिलॉसफी दी गई हैं तो देख लेते हैं। यहाँ पे सबसे पहले देखिए ये रैंडमली दी हुई है, लेकिन मैं आपको एक सीक्वेंस में बताता हूँ। सबसे पहले आती है आपको द्वैतवाद या जो डुअलिज्म की फिलॉसफी थी ये आपके माधवाचार्य ने दी थी, ठीक है। तो ये यहाँ पे करेक्ट मैचिंग दी हुई है। इसके बाद डुअलिज्म के बाद जो सेकंड आती है अद्वैतवाद या नॉन डुअलिज्म, तो ये जो थ्योरी थी ये शंकराचार्य ने दी थी, ठीक है। इसके बाद जो विशिष्ट द्वैतवाद, ये जो थ्योरी थी आपके ये रामानुज ने दी थी, और लास्ट में दिया हुआ है द्वैत अद्वैतवाद, ये वल्लभाचार्य ने दी थी। तो इस तरह से आप इनकी मैचिंग को ध्यान रखिएगा। एक बार फिर से बता देता हूँ ये सारी की सारी मैचिंग को।
देखिए जो डुअलिज्म की फिलॉसफी थी, ठीक है, ये आपके माधव, माधवाचार्य ने दी थी डुअलिज्म की फिलॉसफी। नॉन डुअलिज्म या जिसे अद्वैतवाद बोलते हैं, तो ये जो फिलॉसफी थी ये शंकराचार्य ने दी थी। और जो विशिष्ट अद्वैतवाद था ये रामानुजाचार्य जो थे इनकी फिलॉसफी थी। और सबसे लास्ट में द्वैत अद्वैतवाद, तो ठीक है, द्वैत अद्वैतवाद ये जो थ्योरी थी ये आपके वल्लभाचार्य ने दी थी। तो यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन दिया हुआ है ये सी दिया हुआ है, ठीक है। यहाँ पे जो डुअलिज्म की, सॉरी यहाँ पे मैं गलत बता गया एक बात, जो द्वैत अद्वैतवाद, सॉरी जो वल्लभाचार्य थे, वल्लभाचार्य ने द्वैत अद्वैतवाद नहीं दिया था, इन्होंने दिया था आपका शुद्ध द्वैतवाद। तो यहाँ पे ये डी ऑप्शन भी गलत दिया हुआ है, तो ये बात ध्यान रखिए, यहाँ पे केवल एक ही ऑप्शन गलत दिया, सही दिया हुआ है, that is Madhvacharya, ठीक है। तो कंफ्यूज मत होइएगा। डुअलिज्म की फिलॉसफी आपको माधवाचार्य देते हैं, नॉन डुअलिज्म की फिलॉसफी शंकराचार्य ने दी थी, विशिष्ट अद्वैतवाद की फिलॉसफी जो थी वो रामानुजाचार्य ने दी थी, और जो वल्लभाचार्य थे इन्होंने शुद्ध द्वैतवाद दिया था, द्वैताद्वैतवाद नहीं दिया था। तो यहाँ पे केवल सी ऑप्शन करेक्ट होने वाला है। क्वेश्चन 15 की बात करूंगा, लिखा हुआ है which one of the following gives equal importance to ज्ञान, कर्म, भक्ति एज मींस ऑफ लिबरेशन। तो यहाँ पे बात करी जा रही है कि ऐसा कौन था जिसने इक्वल इंपोर्टेंस दिया था ज्ञान, कर्म और भक्ति को, अद्वैत वेदांत, विशिष्ट अद्वैत वेदांत, भगवत गीता एंड मीमांसा। तो यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन भगवत गीता हो जाता है, ठीक है। यहाँ पे तीनों चीजों पे फोकस करा गया है, ज्ञान पे, कर्म पे एंड भक्ति पे। Next question, question 16, mystic poet Mirabai. तो यहाँ पे मीराबाई के बारे में चार बातें लिखी हुई हैं, यहाँ पे हमें करेक्ट ऑप्शन बताना है। लिखा है a Rajput noble woman who never married, तो ये गलत दिया हुआ है, राजपूत वुमन जिसने कभी शादी नहीं करी। बी ऑप्शन दिया है a Gujarati royal family married to a Rajput, ये भी गलत दिया है। सी ऑप्शन दिया है daughter of priest from Madhya Pradesh, ये भी गलत है। लिखा है one of the wives of the Rajput ruler, तो ये डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट दिया हुआ है। क्वेश्चन 17 की बात करूंगा, who was the Hindu saint to have a disciple both Hindus and Muslim. तो बोला जा रहा है यहाँ पे जो सेंट के नेम दिए गए हैं, ठीक है, तो ऐसा कौन सा हिंदू सेंट था जो कि जिसके जो डिसाइपल थे वो हिंदू और मुस्लिम दोनों थे। तो यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन आपका श्री चैतन्य हो जाएगा। इसके बाद फिर से यहाँ पे मैचिंग दी गई है, एक तरफ भक्ति सेंट के नाम दिए गए हैं और उनका प्रोफेशन दिया गया है। सबसे पहले मैं बात करूंगा नामदेव, तो नामदेव आपको टेलर प्रोफेशन से बिलोंग करते थे। इसके बाद बात आती है कबीर की, तो कबीर वीवर थे। इसके बाद बात आती है रविदास, रविदास मोची थे, जूता सिलते थे, कॉबलर थे। एंड लास्ट आता है सैन, तो सैन बार्बर थे, नाई थे, कटिंग करते थे, ठीक है। तो इस तरह से यहाँ पे ए ऑप्शन करेक्ट होने वाला है। क्वेश्चन 19 की बात करूंगा, लिखा है who among the following was the first Bhakti saint to use Hindi for the propagation of his message. बोला जा रहा है कि ऐसा कौन सा भक्ति सेंट था जिसने अपने जो मैसेज को प्रोपेगेट करने के लिए हिंदी को यूज करा था। तो यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन आपका रामानंद होने वाला है।
ध्यान रखिएगा। और जो कबीर थे वो रामानंद के ही डिसाइपल थे। क्वेश्चन ट्वेंटी लिखा हुआ है which one of the following sequence indicate the correct chronological order. तो यहाँ पे जो भक्ति टाइम के जो सेंट थे उनके नाम दिए गए हैं और इनको हमको क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में देखना है कि कौन सा ऑप्शन सही दिया है। तो यहाँ पे ए ऑप्शन दिया है शंकराचार्य, रामानुज और फिर आपको चैतन्य देखने को मिलते हैं। तो ये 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 ऑप्शन सही दिया हुआ है यहाँ पे। सबसे पहले शंकराचार्य देखने को मिलते हैं, फिर रामानुज एंड फिर फाइनली चैतन्य देखने को मिलते हैं। क्वेश्चन 21 लिखा हुआ है Bhakt Tukaram was a contemporary of which Mughal ruler, Mughal emperor. तो बोला जा रहा है कि जो भक्त तुकाराम थे तो ये किस मुगल एम्परर के टाइम पीरियड में देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन आपका जहांगीर हो जाता है। क्वेश्चन 22 लिखा है who among the following who was not a proponent of bhakti cult. तो यहाँ पे जो चार ऑप्शन दिए गए हैं बोला जा रहा है कि भक्ति कल्ट के प्रोपोनेंट इनमें से कौन सा नहीं है। तो यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन आपका नागार्जुन देखने को मिलता है, बाकी सारे ये भक्ति कल्ट से देखने को मिलते हैं। यहाँ पे नेक्स्ट चैप्टर Sufi movement के बारे में दिया हुआ है, तो ये Sufi movement के बारे में भी हम बात कर लेते हैं। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन दिया है the shrine of Hazrat Nizamuddin Auliya is situated at. तो बोला जा रहा है कि जो हजरत निजामुद्दीन औलिया की जो दरगाह है, श्रा है, श्राइन है, तो ये कहाँ पे सिचुएटेड है? अलीगढ़, रुड़की, दिल्ली एंड अजमेर। तो ये जो निजामुद्दीन स्टेशन है उसके पास में ही आपको हजरत निजामुद्दीन औलिया का जो श्राइन है वो देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे सी ऑप्शन करेक्ट होने वाला है, यहाँ पे दिल्ली करेक्ट ऑप्शन है। क्वेश्चन सेकंड की बात करूंगा तो यहाँ पे एक तरफ सूफी सेंट दिए गए हैं और जो दूसरी तरफ है यहाँ पे कुछ सिलसिले के नेम दिए गए हैं। तो कौन सा सूफी सेंट के सिलसिला से बिलोंग करता था वो हमको बताना है। सबसे पहले बात करेंगे शेख निजामुद्दीन औलिया। तो ये जो निजामुद्दीन औलिया थे ये चिश्ती सिलसिले से बिलोंग करते थे। इसके बाद बहारुद्दीन जकारिया, ये जकारिया साहब सोहरावर्दी सिलसिले से बिलोंग करते थे। मिलन मीर ये कादरी सिलसिले से बिलोंग करते हैं एंड अहमद सरहिंदी, तो ये आपके नक्शबंदी सिलसिले से बिलोंग करते थे। क्वेश्चन थर्ड की बात करूंगा, यहाँ पे various Sufi order were introduced in India at different point of time, which one of the following represent the correct chronological order? ठीक है, तो यहाँ पे हमारे जो भारत देश था तो यहाँ पे एक टाइम पीरियड पे वेरियस सूफी सिलसिले भारत देश में आते हैं और बोला जा रहा है कि इनका क्या करेक्ट क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर है, मतलब सबसे पहले कौन सा आता है, इसके बाद कौन सा आता है। पहला दिया हुआ है सबसे पहले चिश्ती सिलसिला देखने को मिलता है, फिर सोहरावर्दी, फिर कादरी एंड फाइनली नक्शबंदी। तो ये ध्यान रखिएगा, सबसे पहले चिश्ती आते हैं, फिर सोहरावर्दी सिलसिला आता है, फिर कादरीज आते हैं एंड फाइनली नक्शबंदी सिलसिला देखने को आता है। ठीक है, ये जो सूफी सेंट थे ये मिस्टिक सेंट्स रहते थे, ठीक है, और रहस्यमयी बातें करते थे। क्वेश्चन फोर्थ की बात करूंगा, who was the founder of Sufi order in India. तो भारत में जो सूफी ऑर्डर था तो ये किसने सिलसिला शुरू करा हुआ था? तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए हैं, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती, ठीक है, तो ये फाउंडर हैं सूफी ऑर्डर के भारत देश में। क्वेश्चन फिफ्थ दिया हुआ है, which one of the following term was used by the Sufis for the successor nominated by the teacher of a particular order और सिलसिला। तो बोला जा रहा है कि जो सूफीज थे वो अपना जो आने वाला सक्सेसर था, जो कि किसी ऑर्डर या सिलसिला के जो टीचर थे उनके द्वारा अपॉइंट करा जाता था, उनके द्वारा नॉमिनेट करा जाता था, तो ये जो सूफीज थे अपने जो सक्सेसर था उसको किस टर्म से बुलाते थे? तो उनको बोला जाता था खलीफा। क्वेश्चन सिक्स की बात करूंगा, लिखा हुआ है Sufi saint dargah is at Ajmer. तो बोला जा रहा है कि अजमेर में ऐसा कौन सा सूफी सेंट है जिसकी दरगाह है वहां पे। तो वहां पे जो दरगाह है अजमेर में वो ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की है, ये बात आप ध्यान रखिएगा। और जो दिल्ली में जो दरगाह है वो निजामुद्दीन औलिया की है। क्वेश्चन सेवन की बात करेंगे, लिखा है consider the following statement about Amir Khusro. तो बोला जा रहा है अमीर खुसरो के बारे में यहाँ पे कुछ स्टेटमेंट दिए गए हैं, देख लेते हैं। पहला स्टेटमेंट दिया है he was a disciple murid of Nizamuddin Auliya, ठीक है, तो ये निजामुद्दीन औलिया का डिसाइपल था, उसका शिष्य था, सही बात है। He was the founder of both Hindustani and Hindustani classical music at qawwali, ठीक है, तो ये हिंदुस्तानी क्लासिकल म्यूजिक और कव्वाली के फाउंडर माने जाते हैं अमीर खुसरो, जिसको तूतिए हिंद बोलते थे, पैरट ऑफ इंडिया बोलते थे, ये मैंने कल बताया था आपको। तो यहाँ पे both first and second option correct दिया हुआ है। क्वेश्चन एट की बात करूंगा, what were the khanqah in the medieval India. तो मिडिवल इंडिया के टाइम पीरियड पे ये जो टर्म है खानका, ये किस बात के लिए इस्तेमाल करा जाता था? सूफी लोगों की जो श्राइन होती थी उसको खानका करके बोला जाता था। तो यहाँ पे ए ऑप्शन करेक्ट होने वाला है। क्वेश्चन नाइन की बात करेंगे, लिखा हुआ है which one of the following sultan of Delhi was refused an audience by Nizamuddin Auliya. तो बोला जा रहा है कि दिल्ली का ऐसा कौन सा सुल्तान था जिससे जो निजामुद्दीन औलिया जो सूफी सेंट थे इनने मिलने से इनकार कर दिया था। तो यहाँ पे जलालुद्दीन फिरोज खिलजी, ठीक है, तो ये करेक्ट ऑप्शन है, ए ऑप्शन दिया हुआ है यहाँ पे। तो फिरोज खिलजी से निजामुद्दीन औलिया ने मिलने से इनकार कर दिया था। क्वेश्चन टेन की बात करेंगे, लिखा हुआ है Chishti, Chishti, Chishtiya Sufi order was established in India, ठीक है, तो ये जो चिश्ती ऑर्डर है ये इंडिया में किसने एस्टेब्लिश करा था? तो यहाँ पे ख्वाजा मोइनुद्दीन जो चिश्ती थे इन्होंने चिश्ती ऑर्डर शुरू करा था इन इंडिया। क्वेश्चन इलेवन की बात करेंगे, लिखा है Amir Khusro played a pioneer role in the development of. तो बोला जा रहा है अमीर खुसरो ने किस चीज के डेवलपमेंट में बहुत ज्यादा अपनी अहम भूमिका निभाई थी, तो इन्होंने खड़ी बोली का डेवलपमेंट कराया था। Question twelve, Amir Khusro was born at, ठीक है, तो अमीर खुसरो का जन्म कहाँ पे देखने को मिलता है, तो ये करेक्ट ऑप्शन है पटियाली। क्वेश्चन थर्टीन लिखा है Sheikh Nizamuddin Auliya was the disciple of. बोला जा रहा है कि जो शेख निजामुद्दीन औलिया थे तो ये किसके डिसाइपल थे, तो यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन बाबा फरीद देखने को मिलेगा।
क्वेश्चन 14 की बात करूँगा। लिखा है the Sufi saint Khwaja Moinuddin Chishti came to Rajasthan during the reign of. बोला जा रहा है कि जो सूफी संत थे ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती, ये इंडिया में राजस्थान में आते हैं, तो उस समय किसका टाइम पीरियड चल रहा था, कौन सा किंग जो था वो एज ए रूलर रूल कर रहा होता है वहाँ पे, तो वहाँ पे पृथ्वीराज चौहान का टाइम पीरियड चल रहा था जब ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती इंडिया में राजस्थान विजिट करते हैं। क्वेश्चन 15 की बात करेंगे। लिखा हुआ है who was known as Tuti Hindustan the parrot of India. ये तो मैं बता चुका हूँ आपको, अमीर खुसरो वो पर्सनैलिटी थे जिसे पैरेट ऑफ इंडिया करके बोला जाता है। यहाँ पे सूफिज्म से जुड़े हुए कुछ स्टेटमेंट दिए गए हैं, इनमें हमें करेक्ट स्टेटमेंट बताना है। पहला ऑप्शन दिया हुआ है Sheikh Ahmad Sirhindi was a contemporary of Ibrahim Lodi, तो ये गलत दिया हुआ है, इब्राहिम लोधी के कंटेम्प्रेरी नहीं थे। दूसरा दिया हुआ है शे, Sheikh Nizamuddin, Sheikh Nasiruddin Chirag Dehlvi was a disciple of Sheikh Nizamuddin Auliya, ठीक है, तो नसीरुद्दीन चिराग दहलवी शेख निजामुद्दीन औलिया के डिसाइपल थे, तो ये सही बात दी हुई है। थर्ड दिया हुआ है यहाँ पे Aurangzeb was a contemporary of Sheikh Salim Chishti, तो ये भी गलत दिया हुआ है। और फोर्थ दिया है the Qadri order of Sufis was first introduce in India by Sheikh Niamatullah and Makhdoom Mohammad Jilani, तो ये बात भी सही हुई, दी हुई है कि जो कादरी सिलसिला है जो कि भारत में इंट्रोड्यूस करा गया था शेख नियामतुल्लाह एंड मखदूम मोहम्मद जिलानी, तो यहाँ पे second and fourth option correct है। क्वेश्चन 17 की बात करेंगे। लिखा हुआ है कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट। पहला स्टेटमेंट दिया है किताब नौरस एक collection of songs in praise of Hindu deities and Muslim saints was written by Ibrahim Adil Shah. Second बोला जा रहा है इब्राहिम आदिल शाह सेकंड, ठीक है, तो इन्होंने कलेक्शन ऑफ सॉन्ग्स लिखा था जिसे बोलते हैं किताब नौरस, जिसमें इन्होंने हिंदू देवी देवताओं की और जो मुस्लिम सेंट्स थे इनकी प्रेस करी है, तारीफ करी है, तो ये बात सही दी हुई है। सेकंड लिखा हुआ है Amir Khusro was the originator in India of the early form of musical style known as qawwali. तो बोला जा रहा है कि अमीर खुसरो जो थे इन्होंने इंडिया में कव्वाली की शुरुआत करी थी, ठीक है, तो ये म्यूजिकल स्टाइल कव्वाली की इन्होंने शुरुआत करी थी, तो ये बात भी सही दी हुई है। इस तरह से यहाँ पे बोथ ऑप्शन करेक्ट हो जाते हैं। आज का लास्ट क्वेश्चन लिखा है with reference to the religious history of medieval India Sufi mystic were known to pursue which of the following practices. तो बोला जा रहा है जो सूफी सेंट थे, सूफी मिस्टिक्स होते थे, तो ये कौन-कौन सी प्रैक्टिसेस को फॉलो करते थे ये हमें बताना है। पहली बात लिखी है meditation and control of breath, ठीक है, तो ये मेडिटेट करते थे और अपनी सांस वगैरह रोक लेते थे, सही बात दी हुई है। Severe ascetic exercise in lonely place, तो एकांत में जाके ये आ, योग वगैरह करते थे, एक्सरसाइजेस करते थे, तो ये बात भी सही दी हुई है। और थर्ड लिखा हुआ है recitation of holy songs to arouse a state of ecstasy in their audience, ठीक है, तो ये होली सॉन्ग्स को गाते थे to arouse a state of ecstasy in their audience, तो जो उनकी ऑडियंस थी वो बहुत ज्यादा बहुत ज़्यादा हैप्पीनेस की फीलिंग करे, इसलिए ये होली सॉन्ग्स को रिसाइट करते थे। तो ये बात भी सही, सही दी हुई है। इस तरह से यहाँ पे तीन ऑप्शन करेक्ट दिए हुए हैं, डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। तो दोस्तों ये था आज का डिस्कशन और आज हमने भक्ति मूवमेंट और Sufi movement से जुड़े हुए mcq डिस्कस करे। इसके बाद कल हम इससे अगला चैप्टर मुगल पीरियड के बारे में बात करेंगे। फिलहाल के लिए बस इतना ही। स्टडी करते रहें। Thank you, thank you very much, thank you.